Hello everyone, I welcome you all once again to my education channel Prabhavi Education Hub. And thirty eighth chapter हम लोग डील कर रहे हैं अभी। एंड इसमें मैंने आपको बलवंत राय मेहता कमेटी बताया था और अशोक मेहता कमेटी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था प्रीवियस वीडियो में। पंचायती राज सिस्टम के बारे में बताया था, क्या होता है ये, कैसे इसका इम्पोर्टेंस है। अब इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कुछ और कमेटियां, जैसे कि LM singhvi committee, जैसे कि थुंगोन कमेटी और कुछ कमेटियां हम लोग इसमें जानेंगे, ठीक है। तो इससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं। एंड uh, <clears throat> इसका पीडीएफ uh, जब ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, जो कि एक सीरीज में बना रहा हूँ, indian polity की ये सीरीज है जिसका रेफरेंस मैंने laxmikant बुक से लिया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है ये। एंड यूपीएससी की तैयारी करते हो स्टेट की या फिर सिविल सर्विसेज स्टेट की या फिर यूपीएससी की, तो आपको डेफिनेटली पता होगा इस बुक का इम्पोर्टेंस क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट बुक है ये, इसको मैं कवर कर रहा हूँ। एक और मेरी सीरीज है इंडियन इकोनॉमी की, जिसका रेफरेंस मैंने रमेश सिंह के बुक से लिया है एंड बहुत ही हिट ये सीरीज है। इसका पीडीएफ भी अवेलेबल है, तो आपको वीडियोस देखने हैं, पाँच दिन लगेगा, आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। एंड पीडीएफ आपको लेके इसको मल्टीपल टाइम आपको रिवाइज करना है ताकि आपका जो इकोनॉमिक्स का सेक्शन है वो पूरा कंप्लीट हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। अब इस वीडियो में पहला जो कमेटी हम लोग डिस्कस करेंगे वो जीवी के राव कमेटी है। ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कमेटी है जिसके कुछ रिकमेंडेशंस थे, वो देख लेते हैं। तो इसको इस्टेब्लिश किया गया था, इस कमेटी को का गठन किया गया था to review the existing administrative arrangements for the rural development and poverty alleviation programmes. तो जो rural development and poverty alleviation programme से रिलेटेड जो एडमिनिस्ट्रेटिव व्यू था, जो अरेंजमेंट था, उसमें कहीं ना कहीं दिक्कत महसूस हो रही थी सरकार को। इसको रिव्यू करने के लिए कमेटी बनाई गई थी। एंड बेसिकली uh, इस कमेटी ने जब uh, इस इस कमेटी को बनाने वाला बेसिकली सरकार नहीं, प्लानिंग कमीशन था। प्लानिंग कमीशन ने उन्नीस सौ पचासी में ये कमेटी बनाई थी इस पर्पस के लिए। और जो कमेटी का रिकमेंडेशन आया उसके कंक्लूजन को अगर देखें कि रिकमेंडेशन में क्या कंक्लूजन था, तो कमेटी को लगा कि there is a continuous a gradual development process of bureaucratized and divorced from the Panchayati Raj system. तो बोला इन्होंने कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट है वो काफी ब्यूरोक्रेटाइज्ड हो गया है, यहाँ पे ब्यूरोक्रेसी का काफी you know you know पकड़ बहुत ज्यादा हो गया है, जिस वजह से जो पर्पस है, जो इन प्रोग्राम्स का पर्पस है पॉवर्टी एलिविएशन या फिर रूरल डेवलपमेंट का, वो अपने पर्पस से डाइवोर्स हो गया है and it it has also divorce from the Panchayati Raj system. तो इनके कुछ रिकमेंडेशंस थे इसको बेहतर करने के लिए, पंचायती राज को स्ट्रांग बनाने के लिए। इन्होंने बोला कि जिला परिषद को पाइवोटल इंपॉर्टेंस देना चाहिए डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन में। इन्होंने बोला कि जिला परिषद को सारे टास्क दे दो डेवलपमेंट, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट का, ताकि ये पाइवोटल इंपॉर्टेंस इसका हो जाए डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन में। बोला कि जिला परिषद जब तक इन्वॉल्व नहीं होगा, जिसमें कि ब्यूरोक्रेटाइजेशन बहुत ज्यादा हो गया है, ब्यूरोक्रेसी हावी हो गई है, तो इसको खत्म करो और इसको जिला परिषद को पाइवोटल रोल देना चाहिए डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन के लिए। नेक्स्ट इन्होंने बोला कि पी आर आई पंचायती राज जो इंस्टीट्यूशन है district level and lower level, इसको एक इंपॉर्टेंट रोल देना चाहिए planning, implementation and monitoring rural development programmes R D P। चूंकि ये फंक्शनिंग ही देख रही थी, administrative arrangement of rural development programmes ये इस देख रही थी ये कमेटी, तो इन्होंने बोला कि जो पी आर आई सिस्टम है, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी है, लोअर लेवल्स पे भी है, बेसिकली थ्री टायर बहुत सारे स्टेट्स में थी उस समय, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक और विलेज लेवल पे। तो बोला इनको जो प्लान्स है ना रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स, उनको मॉनिटरिंग का भी टास्क दे दो और हो सके तो प्लानिंग का भी टास्क इनको दो रूरल डेवलपमेंट का, ताकि यही प्लान जो दे उसके हिसाब से फंड वगैरह रिलीज किया जाए और काम हो। जी वी के राव कमेटी ने बोला कि जो प्लानिंग फंक्शंस हैं, जो कुछ स्टेट के कुछ प्लानिंग फंक्शंस हैं जो कि स्टेट you know responsible है जिन प्लानिंग के लिए, उनको भी कुछ ऐसे फंक्शंस हैं प्लानिंग के, उनको ट्रांसफर कर देना चाहिए डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, ताकि डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन को और बेहतर किया जा सके। मतलब ऐसी प्लानिंग जो कि लगता है कि डिस्ट्रिक्ट की होनी चाहिए लेकिन स्टेट लेके बैठा है, उस फंक्शन को कहीं ना कहीं ट्रांसफर कर देना चाहिए डिस्ट्रिक्ट के लिए। ऐसा रिकमेंडेशन जी वी के राव कमेटी ने दिया था। इन्होंने बोला कि post of district development commissioner एक बनाना चाहिए, क्रिएट किया जाए डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर, ठीक है, जो कि एक सी ई ओ की तरह काम करेंगे जिला परिषद में बैठ के, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की तरह काम करेंगे। इन्हीं की जिम्मेदारी होगी, जिला परिषद में ये बैठेंगे और जिला परिषद में जितनी भी प्लानिंग होती है डेवलपमेंट से रिलेटेड उसके एग्जीक्यूटिव होंगे, ये चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होंगे। इनके नीचे ही डिपार्टमेंट्स होंगे, डेवलपमेंट डिपार्टमेंट्स वगैरह जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हैं। और जो अगला रिकमेंडेशन इन्होंने किया जी वी के राव कमेटी ने, इन्होंने बोला कि इलेक्शन इलेक्शन हमेशा रेगुलर होना चाहिए। ऐसा एक पैटर्न देखा गया था कि जो स्टेट्स में इलेक्शंस होते थे पंचायती राज सिस्टम से रिलेटेड, वो डिले हो जा रहा था, वन और मोर टर्म्स से ज़्यादा, one year, two year, three year ऐसे डिले चल रहे थे। उस केस में क्या करती थी स्टेट गवर्नमेंट, खुद ही डेवलपमेंट का काम अपने हाथों में ले लेती थी और पी आर आई डिसफंक्शनल हो जाता था। तो इन्होंने बोला जी वी के राव कमेटी ने कि कहीं ना कहीं जो पी आर आई में एक मेजर प्रॉब्लम है वो इलेक्शन कई बार स्टेट नहीं कराती है, तो there must be regular elections held in the states. Then इन्होंने बेसिकली इनका जो रिपोर्ट है वो डिफर करता है, एक और कमेटी थी जो जिसके चेयरमैन थे हनुमंता राव, उनकी कमेटी से डिफर करता है। तो इससे ये पॉइंट मैंने इसलिए डाला ताकि आपको हनुमंता राव कमेटी के बारे में भी पता चल जाए और इन दोनों के बीच में डिफरेंस भी पता चल जाए। जो, जो अशोक मेहता कमेटी है या फिर जी वी के राव कमेटी, जो लगभग सिमिलर सजेशंस दिए थे इन्होंने, इनमें डिफरेंस और पता चल जाए, हनुमंता राव कमेटी और इनके बीच में डिफरेंस पता चल जाए। तो देखिए, Hanumantha Rao committee differ in this respect from those of Balwant Rai Mehta committee, the Administrative Reform Commission of India and the Ashok Mehta committee, and finally the G V K Rao committee which recommended reduction in the development role of district collector. तो यहाँ पे हनुमंता राव कमेटी ने जो रोल है डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का डेवलपमेंट में उसको कम करने की बात की थी, whereas Balwant Rai Mehta committee, Administrative Reform Commission, Ashok Mehta committee, G V K Rao committee, इन्होंने जिला परिषद को पाइवोटल रोल देने के लिए बोला था। तो यही जो मेजर डिफरेंस है हनुमंत राव कमेटी और इनमें है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो कमेटी आती है वो है LM singhvi committee. ये बनाई गई थी उन्नीस सौ छियासी में राजीव गांधी गवर्नमेंट के द्वारा। राजीव गांधी उस समय जीवित थे, इन्होंने एक कमेटी बनाई उन्नीस सौ छियासी में, जिसको जिसका टास्क जिसको जिसका चेयरमैन बनाया गया LM singhvi साहब को। और इस ये इसका पर्पस ये था इस कमेटी का कि इनको एक पेपर तैयार करना था, revitalisation of Panchayati Raj institution से रिलेटेड एक पेपर तैयार करना था, व्हाइट पेपर तैयार करना था, ताकि जिसके बेसिस पे जो Panchayati Raj institution you know continuously decline हो रहा था, जिसका इंपॉर्टेंस उसको रिवाइटलाइज किया जा सके। तो इस कमेटी ने रिकमेंडेशन दिए बहुत सारे, उनमें से जो इम्पोर्टेंट है मैं आपको बताता हूँ। पहला रिकमेंडेशन जो था इनका, इन्होंने बोला कि there should be constitutionally recognised P R I system. इन्होंने बोला कि पीआरआई सिस्टम कॉन्स्टिट्यूशन में इसकी कोई जगह ही नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी इसकी नहीं है, अमेंडमेंट कीजिए और इसको कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी देनी चाहिए ताकि कंटिन्यूअसली you know इसका जो इसके प्रॉब्लम्स जो हैं उनको ख़त्म किया जा सके। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हो जाएंगे तो इलेक्शन भी हमेशा होता रहेगा और बाकी प्रॉब्लम्स भी सॉल्व की जा सकती हैं। इन्होंने बोला कि आ, नया चैप्टर ऐड कर दीजिए कॉन्स्टिट्यूशन में इससे रिलेटेड, ठीक है। तो LM singhvi साहब का भी रिकमेंडेशन कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन से रिलेटेड था। इन्होंने बोला कि एक सेपरेट न्याय पंचायत इंस्टैब्लिश करना चाहिए for the cluster of villages. इनके रिकमेंडेशन में ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्लस्टर ऑफ विलेजेस के लिए, मतलब एक विलेज नहीं कई सारे विलेज विलेज के लिए एक न्याय पंचायत बनाना चाहिए, ताकि इन लोगों को कोई प्रॉब्लम हो जो कि पेटी नेचर का कोई प्रॉब्लम होता है, सिविल या फिर क्रिमिनल प्रॉब्लम, वो यहाँ पे आके सॉल्व किया जा सके। तो इक्वल अपॉर्चुनिटी ऑफ जस्टिस भी इन्होंने इंश्योर करने की कोशिश की इस अपने रिकमेंडेशंस के द्वारा। नेक्स्ट है villages should be reorganised to make gram panchayat more viable. इन्होंने बोला कि विलेजेस का रीऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए, छिटबिट विलेजेस पड़ी हुई हैं, कुछ लोग इधर कुछ लोग उधर, एक विलेज के नाम पे विलेज है लेकिन पॉपुलेशन बहुत कम है, और एक विलेज के नाम पे विलेज है जहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। इसको रीऑर्गेनाइज कीजिए, ये इन्होंने रिकमेंड किया ताकि ग्राम पंचायत का जो इम्पोर्टेंस है वो बढ़ जाए। इन्होंने बोला विलेज पंचायत को मोर फाइनेंशियल रिसोर्सेज की पावर भी देनी चाहिए। इन्होंने बोला कि विलेज पंचायत के पास पैसा नहीं है जिसके वजह से ये फंक्शन नहीं कर पाती है ठीक से, तो इनको मोर फाइनेंशियल रिसोर्सेज की पावर देनी चाहिए। नेक्स्ट इन्होंने बोला कि judicial tribunal should be established in each state to adjudicate controversies about elections. तो इलेक्शन से रिलेटेड कंट्रोवर्सीज के लिए इन्होंने बोला कि जुडिशियल ट्रिब्यूनल बना दो, because क्या होता था, स्टेट्स जो चाहती नहीं थी, कई बार कई बार स्टेट्स नहीं चाहती थी कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन प्रॉपर फंक्शन करे, because इसके पावर कम हो रहे थे स्टेट्स के, लोकल लेवल पे प्लानिंग हो जाती थी, डेवलपमेंट हो जाती थी। तो कई बार क्या करते थे स्टेट्स में बैठे लोग कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस में इलेक्शन ही नहीं करवाते थे। इससे क्या होता था कि और कई बार you know dissolve कर देते थे पंचायती राज के चुने हुए लोगों को, मेंबर्स को डिसॉल्व कर दिया जाता था। तो इससे कई बार क्या होता था कि इस प्रॉब्लम की सुनवाई के लिए कोई प्रॉपर मैकेनिज्म नहीं था। इसके लिए LM singhvi साहब ने बोला कि जुडिशियल ट्रिब्यूनल बनाना चाहिए जहां पे ये ऐसे मुद्दे सॉल्व किए जा सके। अब एक और कमेटी डिस्कस कर लेते हैं इस वीडियो में, जिसका नाम है थंगन कमेटी। थंगन कमेटी बनी थी उन्नीस सौ अट्ठासी में और ये एक सब कमेटी थी of the consultative committee of parliament. Consultative committee होती है पार्लियामेंट में, आपको पता होना चाहिए। इसकी ये सब कमेटी थी। ये किस लिए बनी थी? ताकि ये एग्जामिन कर सके the political and administrative structure in the district for the purpose of district planning. तो देखिए क्या एग्जामिन किया इन्होंने, बोला इन्होंने रिपोर्ट तैयार की और रिकमेंड किया। इनके पहला जो रिकमेंडेशन था, इन्होंने बोला कि जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है, अगेन इन्होंने बोला कि इसको कॉन्स्टिट्यूशनली रिकॉग्नाइज करना चाहिए। तो देखिए वन बाय वन बार बार कमिटीज जो थी वो रिकमेंड कर रही थी कि कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी देनी चाहिए पीआरआई सिस्टम को, और जाके लास्टली नाइनटीन नाइंटी टू में कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी मिली पीआरआई सिस्टम को। इन्होंने बोला कि थ्री टायर सिस्टम बनाना चाहिए विलेज, ब्लॉक और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, सेम रिपीट कर दिया इन्होंने। जिला परिषद को बोला कि पाइवोट रोल देना चाहिए पंचायती राज सिस्टम में प्लानिंग डेवलपमेंट से रिलेटेड, तो ये सब सेम ही है। Then इन्होंने बोला कि एक, हाँ, इनका इंपॉर्टेंट पॉइंट, एक फिक्स टेन्योर होना चाहिए इनके वर्किंग के लिए, पीआरआई सिस्टम के लिए पांच साल का होना चाहिए। Maximum period of supersession of a body is should be not more than six months. तो इन्होंने बोला कि जो एक पीआरआई जो चुन के आई, जो मेंबर्स चुन के आए पीआरआई सिस्टम के, उनका उन डिसॉल्व हो गए मान लो अगर, तो छह महीने से ज्यादा दिन तक वो डिसॉल्व नहीं रहने चाहिए, उसमें छह महीने के अंदर ही इलेक्शन करा के और उनको फंक्शनिंग कराना है, इन्होंने ऐसा रिकमेंड किया था। नेक्स्ट इन्होंने बोला a planning and coordination committee should be established at the state level and उसके चेयरमैनशिप चेयरमैन होने चाहिए मिनिस्टर फॉर प्लानिंग, और इसके मेंबर्स होने चाहिए प्रेसिडेंट ऑफ जिला परिषद। तो इससे क्या होगा कि अगर मेंबर्स बैठे रहेंगे इस कमिटी में तो वो कहीं ना कहीं अपने अपने हित की बात करेंगे और डिसेंट्रलाइजेशन प्रोसेस हमारा सही हो जाएगा, अच्छे से डिसेंट्रलाइजेशन होगा, ठीक है। इन्होंने बोला कि रिजर्वेशन होना चाहिए सीट्स के मामले में सारे टायर में, तीनों टायर में, जिला लेवल पे, ब्लॉक और you know village level पे पॉपुलेशन बेसिस पे होना चाहिए। इन्होंने साथ में एक और इम्पोर्टेंट बात बोली कि रिजर्वेशन होना चाहिए वुमेन्स के लिए भी। पहली बार वुमेन्स के लिए रिजर्वेशन अगर पीआरआई सिस्टम में, में किसी ने बात की थी तो वो थंगोन कमेटी ने बात की थी, ये याद रखना। आगे बढ़ते हैं। स्टेट फाइनेंस कमीशन का भी सेटअप इन्होंने ही बोला था, state finance commission should be setup in each state where district collector को बोला गया कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर रहेंगे जिला परिषद के लिए। तो दो बातें यहाँ पे निकल के आती है कि एक इन्होंने बोला कि स्टेट फाइनेंस कमीशन होना चाहिए ताकि जो पैसा है पीआरआई सिस्टम के लिए क्या मैकेनिज्म होगा वो डिसाइड किया जा सके, ठीक है। और इन्होंने बोला कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो है उनको चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाना चाहिए जिला परिषद के लिए, इन्हीं के अंदर में डिपार्टमेंट्स होंगे और यही जो कहेंगे उसी हिसाब से एग्जीक्यूशन होगा पीआरआई में। So that's all from this video. I hope कि आपको अगेन ये पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक मारना, शेयर करना दोस्तों के साथ, and subscribe to this channel so that you can get the videos and I can get the motivation. Thank you, bye.